जय हिंद दोस्तों, आज हम सर्वनाम के ऊपर चर्चा करेंगे दोस्तों। इसके पहले वाले क्लास में आप लोग को संज्ञा के बारे में बताएं और वर्णमाला भी बता दिए हैं दोस्तों। यहाँ से दोस्तों देखिए सर्वनाम से एक क्वेश्चन UP पुलिस में पूछा जाता है दोस्तों, इसलिए इसको बहुत अच्छे और तगड़े तरीके से देखेंगे दोस्तों। जब आपका थ्योरी बेसिक चैप्टर तैयार हो जाएगा दोस्तों ना, तो क्वेश्चन अपने आप फोड़ के आओगे दोस्तों। इसलिए पहले हम इसको थ्योरी पढ़ लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन उसके बाद अपने आप सही होते चला जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन क्या क्या पूछा जाता है। पहले आपसे पूछ लेगा इसका परिभाषा दोस्तों, पहले देख लेते हैं। सर्वनाम किसे कहते हैं दोस्तों? संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को संज्ञा, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? पर प्रयोग होने वाले शब्दों को, प्रयोग होने वाले शब्दों को क्या कहते हैं दोस्तों? सर्वनाम कहते हैं। और दोस्तों एक परिभाषा और बता दें आप लोग को, सभी नामों के स्थान पे जिन शब्दों का प्रयोग होता है उसे क्या कहेंगे दोस्तों? सर्वनाम कहेंगे। सभी नामों, सभी नामों, संज्ञा क्या है? नाम है। नाम के स्थान पे जिन शब्दों का प्रयोग होगा उसे क्या कहेंगे दोस्तों? सर्वनाम कहेंगे। सभी नामों के स्थान, स्थान पर प्रयोग होने वाले, प्रयोग होने वाले शब्दों को क्या कहेंगे दोस्तों? वाले शब्दों को, शब्दों को क्या कहेंगे दोस्तों? सर्वनाम कहेंगे। यहाँ दोस्तों देखिए परिभाषा तो पूछेगा नहीं, एग्जामिनर लल्लू लाल है नहीं दोस्तों जो परिभाषा पूछेगा। अब दोस्तों देखेंगे यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछेगा उसको देखते हैं। पूछेगा आपसे कुल कितने सर्वनाम होते हैं, तो कितना बताएंगे? या तो पूछेगा सर्वनामों की कुल संख्या कितनी होती है, सर्वनामों की कुल संख्या, सर्वनामों की, सर्वनामों, सर्वनामों की कुल संख्या कितनी होती है, कुल संख्या कितनी होती है, तो कितना बताएंगे दोस्तों? ग्यारह। कितना बताएंगे? ग्यारह। यदि आपसे कह दे सर्वनाम के प्रकार कितने होते हैं, सर्वनाम के, के प्रकार कितने होते हैं, तब कितना बताएंगे दोस्तों? छह। देखिए दोस्तों ये हमेशा पूछता है सर्वनामों की कुल संख्या कितनी होती है, ग्यारह। इसको दोस्तों अच्छे से दिमाग में छाप लेना, नहीं तो हमेशा ये क्वेश्चन अभी बीएड में पूछा था, बार बार यही क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछता है सर्वनाम कितने होते हैं टोटल, और टोटल पूछेगा तो कितना बताएंगे? ग्यारह। और सर्वनाम के प्रकार पूछेगा तो कितना बताएंगे? छह। अब देखते हैं कौन कौन होते हैं प्रकार, छह के नाम देख लेते हैं दोस्तों। पहला होता है पुरुषवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम।
और दोस्तों दूसरा होता है निजवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम। और दोस्तों तीसरा होता है निश्चयवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, वाचक सर्वनाम। और चौथा होता है दोस्तों, इसको नंबरिंग कर लेते हैं दोस्तों, एक दो तीन चार। अब देखिए दोस्तों चौथा होता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। और दोस्तों पांचवा होता है दोस्तों संबंधवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम। और दोस्तों छठा होता है, छठा नंबर है प्रश्नवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक। अभी दोस्तों ऐसा बता देंगे ना, दिमाग में तुरंत लिखने उखने की जरूरत नहीं, दिमाग में सिर्फ एक बार समझ लोगे अच्छे से तो ये हमेशा याद हो जाएगा। कुछ है नहीं इसमें दोस्तों, सिर्फ ऐसे हमें थोड़ी ना रामायण पढ़ना है, एक बार समझ लो दिमाग में, क्वेश्चन अपने आप ठोक के आओ जाके। अब दोस्तों इसको देखेंगे, जैसे आप यहाँ से हम पुरुषवाचक सर्वनाम पहले पढ़ेंगे, ठीक दोस्तों। यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों आप लोग को बता दिए, सर्वनामों की कुल संख्या पूछेगा तो ग्यारह बताएंगे, सर्वनाम कितने होते हैं पूछेगा तो कितना बताएंगे, छह बताएंगे, सर्वनामों के प्रकार पूछेगा तो छह बताएंगे, ठीक दोस्तों। अब देखिए दोस्तों पहले हम पुरुषवाचक सर्वनाम के बारे में देखेंगे दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन क्या क्या पूछे जाते हैं। अब दोस्तों पहला देखेंगे क्या है, पुरुषवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम। अब देखिए दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन क्या बनेगा, ये कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। कितने प्रकार के, तीन प्रकार के। पुरुषवाचक सर्वनाम पुरुष और स्त्री दोनों का बोध कराता है, इसके नाम पे मत जाइए दोस्तों कि पुरुष एक सिर्फ बोध कराएगा। अब देखिए ये पहला होता है क्या, उत्तम पुरुष। क्या होता है, उत्तम पुरुष। दूसरा क्या होता है दोस्तों, मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष। तीसरा होता है, पुरुष लगा लीजिए दोस्तों सब में पुरुष। और तीसरा होता है दोस्तों अन्य पुरुष, अन्य पुरुष। अब दोस्तों उत्तम पुरुष को पहले समझ लेते हैं, उत्तम पुरुष से क्वेश्चन कैसे पूछेगा। अब देखिए दोस्तों उत्तम पुरुष किसे कहते हैं, जो बात करने वाला वक्ता होता है ना उसको क्या कहते हैं, उत्तम पुरुष। जैसे ये है, ये बात कर रही है किससे, इससे, ठीक है दोस्तों। पहले बात समझ लीजिए दोस्तों, क्वेश्चन अपने आप हो जाएगा एकदम आसानी से। यहाँ देखिए ये बात कर रही है, कौन बात कर रही है, इससे बात कर रही है, किसके बारे में एक अलग है कोई, इसकी बुराई कर रही है, ठीक दोस्तों। अब देखिए जो बात कर रही है, बात कर रही है, इससे बोल रही है, इसके बारे में बुराई कर रही है, बोलने वाला क्या हो जाएगा, वक्ता। वक्ता क्या हो जाएगा, वक्ता क्या हो जाएगा? उत्तम पुरुष। क्या हो जाएगा? उत्तम पुरुष। और जिससे बात कर रही है, इससे बात कर रही है ना, ये क्या हो जाएगी? श्रोता। श्रोता क्या हो जाएगा? मध्यम पुरुष। क्या हो जाएगा? मध्यम पुरुष। अब दोस्तों जिसकी बुराई कर रहे हैं, इसकी बुराई कर रहे हैं, ये अन्य पुरुष हो जाएगा। क्या हो जाएगी? अन्य पुरुष ये है। ठीक दोस्तों, अब इसके बारे में हम समझ लेते हैं उत्तम पुरुष में क्या आता है। बोलने वाला वक्ता उत्तम पुरुष, जैसे मैं और हम, मैं और हम किसमें आएगा? मैं और हम, मैं और हम, मैं और हम किसमें आ गए? उत्तम पुरुष में। और जिससे बात कर रही, किससे बात कर रही? इससे बात कर रही, ये क्या हो जाएगी? तुम और आप क्या हो जाएंगे? मध्यम पुरुष। तुम और आप। ठीक दोस्तों, ये क्या हो जाएंगे? मध्यम पुरुष। और दोस्तों अन्य पुरुष कौन रहेगा? अन्य पुरुष में वो आते हैं जैसे यह वह, यह वह, या ये वे, ये हो सकता है वे। ठीक दोस्तों, ये होगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ से जो क्वेश्चन अन्य पुरुष में कौन आया? जिसकी बुराई किसकी कर रहे थे? इसी की बुराई कर रहे थे, ये अन्य पुरुष में आ गया। और जो वो बात कर रही थी, ये बात कर रही थी इससे, ये सुन रही थी। अब बात करने वाला वक्ता है उत्तम पुरुष, और जो सुन रही थी वो मध्यम पुरुष, और जिसकी बुराई हो रही थी ये अन्य पुरुष। ठीक दोस्तों, यहाँ से आप लोग को समझ में आया होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, यहाँ से अब क्वेश्चन ऐसे बनेगा, पूछ लेगा उत्तम पुरुष में कौन कौन आते हैं, मैं और क्या और हम क्या हो जाएंगे? उत्तम पुरुष। और मध्यम पुरुष में तुम और आप आते हैं। और देखिए अन्य पुरुष में यह वह। ठीक दोस्तों, उसके बाद हम निजवाचक सर्वनाम देखेंगे। निजवाचक सर्वनाम क्या होता है दोस्तों? दूसरा निजवाचक सर्वनाम में क्या आता है दोस्तों, देखिए समझ लीजिए यहीं पर। निजवाचक सर्वनाम क्या होता है दोस्तों? निज मतलब होता है स्वयं, जहां आप या स्वयं मिल जाए। उदाहरण में जैसे मैं आप या स्वयं, पहले समझिए स्वयं, जैसे कह दें कि मैं यह काम स्वयं कर लूंगा या आप ही कर लूंगा, मैं, मैं यह काम, काम आप ही कर लूंगा, आप या स्वयं कर लूंगा। ठीक दोस्तों, आप क्या राय दे रहे हैं, ऐसा कोई एग्जाम्पल दे जिसमें आप लगा रहे हो, वो क्या हो जाएगा? निजवाचक सर्वनाम। क्या हो जाएगा दोस्तों? निजवाचक सर्वनाम। आप लगा मिल जाए सीधा निजवा, निजवाचक में ठोक देना दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों, इसके बाद क्या देखेंगे? निश्चयवाचक सर्वनाम। इस अब दोस्तों देखेंगे निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक सर्वनाम से क्या पूछा जाता है दोस्तों? देखिए दोस्तों, आपका ज्यादा टाइम बर्बाद नहीं करेंगे दोस्तों, टाइम कम है इसलिए थोड़े ही समय में बहुत तगड़ा बताएंगे आप लोग को। जैसे निश्चयवाचक सर्वनाम क्या हो जाएगा? निश्चयवाचक सर्वनाम यह दूर या पास की वस्तु या व्यक्ति का निश्चित बोध कराएगा। क्या करेगा आएगा? दूर या पास की वस्तु का या व्यक्ति का निश्चित बोध, एकदम क्लियर रहेगा कि हाँ यही चीज है। जैसे समझिए इसमें क्या हो जाएगा, यह वह, यह।
यह वह आएगा। क्या आएगा? यह वह। क्या लगा मिलेगा? यह वह। अब देखिए समझिए, यह यह सीमा का मकान है, यह सीमा, एग्जाम्पल समझ लीजिए, सीमा का मकान है। अब दोस्तों देखिए क्लियर बता रहा है कि नहीं, क्लियर बता रहा है यह सीमा का मकान है, एकदम फिक्स है कि नहीं, निश्चित है। तो ऐसे बोल दें यह मेरी कलम है, यह मेरी कलम है, निश्चित बता रहा है, ठीक। जहां एकदम यह और वह, जैसे वह मेरा घर है, वह मेरा, मेरा घर या स्कूल कुछ भी बोल दीजिए, ठीक है दोस्तों, वह मेरा घर है, निश्चित बता रहे हैं। यह किसके लिए, पास के लिए प्रयोग होता है, यह, यह पास के लिए प्रयोग होगा दोस्तों, पास के लिए, और वह किसके लिए, दूर के लिए, दूर के लिए। इतना बात समझ में आई दोस्तों। यह वह दिख जाए दोस्तों तब क्या हो जाएगा, निश्चयवाचक सर्वनाम। हमेशा दोस्तों तुरंत देखना, तुरंत अच्छे से समझ लेना, उसके बाद यही निश्चयवाचक। देखिए यह पास के लिए, वह दूर के लिए प्रयोग होगा। जैसे कह रहा हूँ यह सीमा का मकान है, यह सीमा का मकान है, क्लियर बता रहा है ना, एकदम फिक्स है, सीमा का मकान है। यह मेरी कलम है, ये भी फिक्स है। वह मेरा घर या मेरा स्कूल है, ठीक दोस्तों, ऐसे दे देगा तो तुरंत मार देना निश्चयवाचक सर्वनाम। चौथा देखते हैं दोस्तों, चौथा क्या है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अनिश्चयवाचक सर्वनाम, वाचक सर्वनाम। अब देखिए दोस्तों अनिश्चयवाचक सर्वनाम में क्या आएगा, जैसे क्या क्लियर नहीं रहेगा, निश्चित नहीं रहेगा, पास या दूर की वस्तु उसमें निश्चित बता रहा था, इसमें क्या रहेगा, निश्चित नहीं रहेगा। जैसे समझिए निश्चित क्या नहीं रहेगा, जैसे कह दे पानी में कुछ पड़ा है, पानी में, इसमें क्या आएगा पहले समझ लीजिए, कोई कुछ आएगा, कोई कुछ है, क्या आएगा दोस्तों, कोई कुछ लगा मिलेगा। देखिए पानी में कुछ पड़ा है, पानी में कुछ पड़ा है, कुछ पड़ा है। अब देखिए दोस्तों यहाँ समझिए, पानी में कुछ पड़ा है, क्या पड़ा है, कुछ क्लियर है, कुछ नहीं, पता ही नहीं चल रहा है क्या पड़ा है, तो ये क्या अनिश्चित वाचक सर्वनाम, क्या हो जाएगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम दोस्तों। अब दोस्तों देखिए दूसरा ऐसे समझ लीजिए, कोई घर पे आया है, कोई घर पर आया है, अब कौन आया है क्लियर हो रहा है, नहीं पता चल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। कोई घर पर, पर आया है, आया है, जहां क्लियर ना हो, ठीक दोस्तों, पता ही ना चले, कोई या कुछ लगा मिल जाए, सीधा अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा दोस्तों। यहाँ दोस्तों देखिए, यहाँ निश्चय हो रहा था, पता चल रहा था, क्लियर पता चल रहा था, या मेरा मकान है या मेरा घर है। यहाँ क्या बता रहा है, पानी में कुछ पड़ा है या कोई घर पे आया है, कुछ या कोई लगा मिलेगा, कुछ या कोई लगा मिलेगा। यहाँ क्या मिल रहा था लगा, यह वह।
ठीक दोस्तों, अब इसके बाद देखते हैं संबंधवाचक सर्वनाम। अब दोस्तों संबंधवाचक सर्वनाम को देखेंगे दोस्तों। संबंधवाचक सर्वनाम में क्या होता है, जैसे एक व्यक्ति या वस्तु के बीच संबंध बताएगा। क्या बताएगा दोस्तों? संबंध बताएगा। इसमें क्या आता है दोस्तों? जो सो, जो सो मिलेगा, जो और सो लगा मिलेगा। क्या मिलेगा लगा? जो सो। अब देखिए समझिए, एग्जाम्पल से समझिए दोस्तों, समझ गए तो अपने आप क्वेश्चन अपने आप सही हो जाएगा। जो सो इसमें लगा मिलेगा हमेशा। जैसे वह जो है, वह जो है, वह जो जो है सीता की बहन है, सीता, सीता की बहन है, वह जो है सीता की बहन है। अब यहाँ देखिए जो आया कि नहीं, संबंध बता रहा वह जो है सीता की बहन है, किसी की ओर इशारा करके बता रहा कोई व्यक्ति, कह रहा वह जो है सीता की बहन है। तो यहाँ संबंधवाचक आया कि नहीं आया। ऐसे कह दें, ऐसे कह दें दोस्तों, दूसरा एग्जाम्पल, कल जो आया था पढ़ने में, कल जो, कल जो आया था वह पढ़ने में बहुत तेज था। कल, कल जो आया था वह पढ़ने, पढ़ने में अच्छा था, अच्छा था, ऐसा हो जाएगा। ठीक दोस्तों, यहाँ जो आया कि नहीं आया। ऐसे सेम दोस्तों, जब भी जो सो दिख जाए, जैसा तुम करोगे वैसा फल पाओगे। कुछ भी दिख जाए, जो सो लगा मिल जाए, सीधा ठोक देना संबंधवाचक सर्वनाम। अब दोस्तों देखेंगे छठा नंबर क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम। क्या होगा दोस्तों? प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक से दोस्तों आपको खुद ही इसके नाम से पता चल रहा है कि क्या करेगा, प्रश्न पूछेगा। क्या करेगा दोस्तों? प्रश्न पूछेगा। प्रश्नवाचक सर्वनाम में क्या करेगा दोस्तों? प्रश्न पूछेगा। अब प्रश्न पूछेगा तो क्या कहेगा, कौन क्या आएगा, इसमें क्या आएगा, कौन क्या लगा मिलेगा, कौन क्या। अब इसको समझिए दोस्तों, कौन क्या, कौन घर पे आया था, कौन घर पर आया था, आया था। या तो कह दे क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो। यहाँ दोस्तों देखिए इसके एग्जाम्पल से पता चल रहा है कि नहीं, प्रश्न कर रहा है क्या कर रहे हो, पूछ रहा, कह रहा नहीं क्या कर रहे हो, तो प्रश्न कर रहा है। और कौन घर पे आया था, पूछ नहीं रहा है। अब कोई आ रहा होगा कहेगा कौन घर पे आया था, तो ऐसे प्रश्न कर रहा है। जहां दोस्तों प्रश्न करेगा वहां प्रश्नवाचक हो जाएगा दोस्तों जी, कौन क्या लगा मिलेगा, यहाँ जो सो लगा मिलेगा। अब दोस्तों देखिए आप लोग को बताएं उत्तम पुरुष में क्या हो गया था, मैं और हम आया था, मैं और हम। और मध्यम पुरुष में तुम आप, तुम, तुम आप। और दोस्तों तुम आप आया था मध्यम पुरुष में। और अन्य में क्या आया था, यह वह। और यह वह निश्चय में भी आया था, अनिश्चय में कोई कुछ आया था। और संबंध में जोशो आ गया दोस्तों। और प्रश्नवाचक में क्या आ गया, कौन क्या। यहाँ से दोस्तों जितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे बाहर पूछा नहीं जाएगा, इसी को अच्छे से पढ़ लीजिए बार बार, कौन किस में आता है, कौन सर्वनाम किस किस में आता है दोस्तों, इसको अच्छे से देख लीजिए। यहाँ से दोस्तों क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अब दोस्तों अगला चैप्टर अगले क्लास में आप लोग को बताएंगे दोस्तों, इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लेना दोस्तों।